अस्सलाम वालेकुम students, welcome to AL-HAMD Dynamic World। बेटा क्लास टेंथ चैप्टर नंबर थ्री हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसके अंदर हम लोगों ने मल्टीपल स्ट्रक्चर्स को बेटा डिस्कस कर लिया है और कौन कौन सी चीज़ें थी जो हम डिस्कस कर चुके। हम सीक्वेंस स्ट्रक्चर, उसको इंप्लीमेंट करने के लिए जो स्टेटमेंट्स थी वो डिस्कस कर चुके हैं बेटा। सिलेक्शन स्ट्रक्चर, उसका कॉन्सेप्ट क्या था कि किसी कंडीशन की बेस पर प्रोग्राम के एक हिस्से को स्किप करवा देना जबकि किसी दूसरे पार्ट को एग्जीक्यूट करवा देना। देन हम लोगों ने दो तरह की स्टेटमेंट्स पढ़ी जो सिलेक्शन स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट करने के लिए यूज की जाती हैं और उनका नाम था इफ देन और इफ देन एल्स। अब हम लोग जिस चीज़ के दरमियान डिफरेंस पढ़ने लगे हैं बेटा, उसका कॉन्सेप्ट प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं। कॉन्सेप्ट ये था कि whenever we want to repeat some number of statements, कि जब कभी हमें बार बार एक ही स्टेटमेंट को लिखना पड़ता है, सो हम बजाय इसके कि उसे बार बार लिख के हम एक कॉन्सेप्ट यूज करते हैं जिसका नाम था आइट्रेशन स्ट्रक्चर, रेपिटेशन स्ट्रक्चर या लूप्स स्ट्रक्चर। मैंने आपके सामने बेटा फ्लो चार्ट भी ड्रॉ किया और मैंने कहा कि स्टेटमेंट्स चलती आ रही होती हैं, कंडीशन लगती है, उस कंडीशन के ट्रू होने की सूरत में आपका लूप जो है वो वापस कंट्रोल को ट्रांसफर ऊपर कर देता है। सो स्टेटमेंट क्या बनी कि loop will keep repeating on its action, कि वो अपना एक्शन तब तक रिपीट करता जाता है until the specified condition becomes false, जब तक जो कंडीशन आपने बताई है वो फॉल्स नहीं बेटा हो जाती। अब हम लोग दो टाइप्स के लूप्स डिस्कस करेंगे बेटा। आपकी बुक के उन चंद लॉन्ग क्वेश्चंस में से एक है जो आपको पिछले पंद्रह साल बोर्ड पेपर्स में ऐसा कोई पेपर नजर नहीं आएगा जहां पर यह क्वेश्चन में डिफरेंस ना पूछा गया हो। फर्स्ट टाइम नहीं तो सेकंड टाइम, या तो FOR Loop में और WHILE Loop में डिफरेंस आ जाता है, या सिर्फ FOR Loop लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आ जाता है, या सिर्फ वाइल आ जाता है। और कभी ऐसा अगर हो भी जाए कि इन दोनों के दरमियान डिफरेंस नहीं आ रहा, तो एक ऐसा एक्सरसाइज से प्रोग्राम पिक कर लिया जाता है जिसमें लूप्स यूज हो रहे होते हैं। सो बेटा हमने इनको बड़े अच्छे तरीके से समझना है। पहली बात यह है कि सर दो तरह के लूप्स क्यों बनाए हैं, क्या एक लूप से नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स रिपीट नहीं की जा सकती? बेटा बिल्कुल ऐसा ही है, मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स को एक ही लूप के थ्रू रिपीट करवाया जा सकता है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मुख्तलिफ नेचर की प्रॉब्लम्स के अंदर कुछ चीज़ें सूटेबल होती हैं, कुछ नहीं होती। अब अगर आपको मैं कहूं कि आपने वन से लेकर टेन तक नंबर्स को प्रिंट करना है, तो एक्चुअली आप दस दफ़ा एक ही स्टेटमेंट लिखने वाले हैं। ये एग्जाम्पल प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। लेकिन अगर मैं आपको कहूं आपने फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स को रिपीट करवाना है, तो देखें बेटा वन से लेकर टेन तक जो नंबर्स हैं वो और फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स, ये दोनों एक्चुअली क्वेश्चन सेम ही हैं, लेकिन उसका पूछने का तरीका डिफरेंट है।
एक में उसने वन से टेन तक कहकर आपको स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यू बता दी, और दूसरे एक सिनेरियो के अंदर उसने सिर्फ इतना कहा फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स, उसके अंदर आपने स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यू आपको खुद देखनी पड़ती है। सो, एक ऐसा सिनेरियो जिसके अंदर आपको प्रोग्राम की फर्स्ट वैल्यू और लास्ट वैल्यू यानी इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू पहले से बता दी जाए ताकि आप उसको देख के अंदाज़ा लगा सकें कि लूप में कितनी रेपिटेशंस होंगी। जैसा कि बेटा अगर मैं आपको कहूं कि आपने वन से लेके 500 तक नंबर्स को प्रिंट करवाना है, तो आप कहेंगे कि सर 500 दफ़ा लूप चलेगा वन टू थ्री फोर के लिए और देन सो ऑन 500 तक। लेकिन अगर मैं कहूँ आप फर्स्ट 500 नेचुरल नंबर्स को प्रिंट करें तो इसमें ना स्टार्टिंग वैल्यू गिवन है ना एंडिंग वैल्यू गिवन है। तो आप सोचें कि सर देखें हमें पता है नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, तो नंबर ऑफ रिपीटेशंस तो इसमें से भी पता चल जाते हैं। लेकिन बेटा अगर मैं कह दूं कि आपने फर्स्ट 50 जो है वो प्राइम नंबर्स प्रिंट करवाने हैं, अब जिस बच्चे को प्राइम नंबर्स का ही नहीं पता वो उसकी स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यू नहीं कैलकुलेट कर सकता। जब वो उसकी स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यू कैलकुलेट नहीं करेगा सो उसको नंबर ऑफ रेपिटेशंस का भी पता नहीं चलता। सो हमने दो सिनेरियोज डिस्कस किए हैं बेटा, जरा देखिएगा। When in advance we know number of repetitions, जब स्टेटमेंट को देखकर ही पता चल जाए इसने कितनी दफा चलना है, इसने कितनी दफा रिपीट होना है, so for next loop effective option होती है। दूसरा सिनेरियो कि इसके अंदर क्या होता है, loop will be executed until the specified condition becomes false. इसमें आपको कुछ नहीं बताया जाता, इंग्लिश में स्टेटमेंट होती है no starting value no final value, आपको वैल्यूज भी खुद ही सोचनी होती हैं बेटा, और देन उसके अंदर नंबर ऑफ रिपीटेशंस भी आप खुद ही काउंट करते हैं। जबकि इस सिनेरियो में क्या था, आपको सारा कुछ पहले ही बता दिया गया है। ओके, फर्स्ट कंडीशन हमें क्लियर हो गई है। सेकंड आपको पॉइंट आपकी बुक में मौजूद नहीं है बेटा, लेकिन आपने लिखना जरूर है साथ कि फॉर नेक्स्ट लूप को काउंटर लूप भी कहा जाता है, जबकि वाइल वेंट लूप को बेटा हम कंट्रोल्ड लूप कहते हैं। ठीक है, फॉर नेक्स्ट लूप को काउंटर लूप कहते हैं, जबकि वाइल वेंट लूप को बेटा कंट्रोल्ड लूप कहा जाता है। दो पॉइंट्स बेटा आपके साथ क्लियर हो चुके हैं। थर्ड पॉइंट है सिंटेक्स का, यानी इस लूप को प्रोग्राम में इंप्लीमेंट कैसे करना है। सो बेटा जरा देखिए, हमने लिखा हुआ है फॉर, जो कि एक कीवर्ड है और हमारे लूप का नाम भी है बेटा। उसके बाद एक वेरिएबल आएगा, ये देखें यहां पर वेरिएबल है, is equals to X to capital लिखना है यहां पर, टू का टी भी और ओ भी दोनों कैपिटल है बेटा, इंग्लिश वाला काम नहीं करना। एक्स टू वाई और स्टेप जी, और देन आप लोगों ने नीचे नेक्स्ट और फिर वेरिएबल लिखना है। अब इसमें से कुछ बातें समझ लेते हैं। पहली बात, फोर के बाद आप जो भी वेरिएबल लिखोगे वो वेरिएबल नेक्स्ट के बाद भी आएगा। एग्जाम्पल जरा देखिएगा बेटा, फोर के बाद यहां पर एन है, सो मुझे नेक्स्ट के बाद भी एन लिखना पड़ा। फाइन, पहली कंडीशन समझ आ गई है। जो वेरिएबल आप फॉर कीवर्ड के बाद इस्तेमाल करते हैं उसको नेक्स्ट के बाद भी यूज करना पड़ता है। पहली बात सर ऐसा क्यों है? सो बेटा ये आपको मैं तब बताऊंगा जब आप थोड़े से बड़े हो जाएंगे, और बड़े आपने होना है वो इंटरप्रिटेशन के बिल्कुल लास्ट वाले पॉइंट के अंदर। नेक्स्ट मूव करते हैं बेटा, वेरिएबल क्या है सर यहां पर? सो बेटा वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल एक्स वाई जी, आपने चैप्टर नंबर टू में वेरिएबल नेमिंग रूल्स डिस्कस किए हुए हैं। सो आप कोई भी variable X Y Z A B C, मैंने यहां पर एन इस्तेमाल किया है, आप जो सा मर्जी वेरिएबल यहां यूज कर सकते हैं। इक्वल्स टू है, एक ऑपरेटर है, ऑब्वियसली वैल्यूज को असाइन करवाता है। एक्स और वाई क्या है? एक्स बेटा इनिशियल वैल्यू है, जबकि वाई जो है वो फाइनल वैल्यू है। जैसा कि अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है वन से लेकर टेन तक आप नंबर्स को प्रिंट करें मेरे बच्चों, सो ये जो एक्स है यहां पर ये वन है और जो वाई है यहां पर ये टेन है। सो अभी तक हमें कुछ चीजें क्लियर हो रही हैं। रिपीट करते हैं, फोर क्या है? अच्छा, फोर को लूप जो है बेटा काउंटर लूप भी कहा जाता है, उस वजह से फोर के आगे जो वेरिएबल है इसे लूप वेरिएबल कहेंगे। यहां पर भी वाइल में भी लूप में जोन सा वेरिएबल इस्तेमाल होता है उसको लूप वेरिएबल या लूप कंट्रोल वेरिएबल भी कहते हैं। इसलिए बेटा इन चीजों को जरा याद रखना है पुत्र आपने। अच्छा जी, वेरिएबल क्या है सर? कोई भी वेरिएबल हो सकता है। एक्स और वाई क्या है? स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यूज। ओके, आधा लूप हमें क्लियर हो चुका है। अब ये वर्ड मैंने एक लिखा हुआ है स्टेप जी। स्टेप जी बेटा इस्तेमाल किया जाता है इंक्रीमेंट के लिए या डिक्रीमेंट के लिए। अब ये क्या है? प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको दो सर्कल्स बना के कहा था कि बेटा लूप दोनों डायरेक्शंस में चलता है, क्लॉकवाइज भी और एंटी क्लॉकवाइज भी। यानी एक क्वेश्चन है कि वन से टेन तक नंबर्स प्रिंट करने हैं और दूसरा क्वेश्चन है टेन से वन तक प्रिंट करने हैं। सो जो सिनेरियो आपको वन से लेकर टेन की तरफ मूव करवा रहा है उसमें एक्चुअली बेटा इंक्रीज हो रही है ना वैल्यू, असेंडिंग ऑर्डर की तरफ जा रही है। जबकि आप अगर इसको रिवर्स करते हैं टेन से वन की तरफ, सो आपने क्या किया, आपने वैल्यूज को डिक्रीज करना स्टार्ट कर दिया। उसके लिए यहां पर डिक्रीमेंट का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। इसको यूज कैसे करना है अभी एग्जांपल सीखते हैं बेटा, आपको समझ आ जाती है। ये हमारा आपका सिंटैक्स भी हो गया है, इंटरप्रिटेशन भी हो गई है। जरा इंटरप्रिटेशन क्या है, वेरिएबल के बारे में बता दिया कि सिंपल वेरिएबल है, लूप वेरिएबल भी कहलाता है, कंट्रोल ट्रांसफर के लिए यूज किया जाएगा। एक्स और वाई स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यूज हैं। स्टेप जी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट है। इंक्रीमेंट के आगे बेटा मैं पॉजिटिव लिख देता हूं, डिक्रीमेंट के आगे मैं नेगेटिव लिख देता हूं, ताकि हमें याद रहे इंक्रीमेंट का मतलब छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू की तरफ मूव कर जाना, जबकि डिक्रीमेंट का मतलब बड़ी वैल्यू से नीचे की तरफ छोटी वैल्यू तरफ आना। अच्छा जी, लास्ट में पॉइंट रह गया है सर, ये नेक्स्ट क्या चीज है?
यहां पर नेक्स्ट का वर्ड बेटा मैंने इस्तेमाल किया। बेटा नेक्स्ट एक की वर्ड है which will be used for transferring of control from one part of program to another. अब किस पार्ट से किस पार्ट की तरफ कंट्रोल ट्रांसफर करना है, तो बेटा जरा एग्जांपल समझने की कोशिश कीजिएगा। जब मैं लिखता हूं नेक्स्ट एन, लूप किसे कहते हैं? लूप कहते हैं एक चीज का घूमने लग पड़ना, रोटेट करना और बार बार एक ही जगह पर घूमते जाना किसी कंडीशन के फॉल्स होने तक। सो, जब आप कहेंगे नेक्स्ट ऑफ एन, एन कहां पर लिखा हुआ है बेटा? एन ये लिखा हुआ है। सो ऑटोमेटिकली आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के कंट्रोल को इस वेरिएबल की तरफ ट्रांसफर कर देगा और क्या होगा, ये चल के फिर नीचे आएगा, फिर नेक्स्ट एन, फिर ऊपर चला जाएगा। सो ये इस तरीके से जो सर्कल चल रहा है, एक्चुअली ये तीन लाइंस के अंदर हम लूप का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरी बात पिक कर गए हैं आप लोग। नेक्स्ट का काम क्या होता है? नेक्स्ट का काम आगे लिखे हुए वेरिएबल की तरफ कंट्रोल को ट्रांसफर करना होता है। क्लियर हो गया बेटा जी? हो गया। मूव करते हैं एग्जाम्पल की तरफ। एग्जाम्पल ये है कि वन से लेकर टेन तक आपने नंबर्स प्रिंट करवाने हैं। सो इस्तेमाल करने का तरीका बेटा सीख लेते हैं। सी एल एस है, लगती है, क्यों लगती है, चैप्टर टू में डिस्कस कर चुका। लूप स्टार्ट करते हैं फोर सिंटेक्स के मुताबिक। वेरिएबल इस्तेमाल करना है बेटा, सिंटेक्स में लिखा हुआ है, इक्वल्स टू का साइन है, बिल्कुल लगा हुआ है, वन टू टेन यानी एक्स टू वाई, और स्टेप जी में मैंने लिखा है यहां पर स्टेप वन। इस पॉइंट को समझें, यही आपसे गलती होनी है बेटा। वन से टेन तक बेटा कौन कौन से नंबर्स होते हैं? ये सारे वो नंबर्स हैं जो वन से टेन के दरमियान मौजूद हैं। अब अगर इसको देखें तो वन से टेन की तरफ आते हुए हर नंबर को आप एक एक प्लस करते जा रहे हैं। देखें बेटा, थ्री से फोर में जाने के लिए एक प्लस हो रहा है, फोर में फाइव, फोर से फाइव की तरफ कन्वर्ट होने के लिए वन प्लस हो रहा है। आप क्या कर रहे हैं? आप स्टेप वन कर रहे हैं। अगर ऐसा होता कि हम नंबर्स प्रिंट कर रहे होते टू फोर सिक्स एट टेन, तो अब टू टू प्लस हो रहा है, तो बेटा आप फिर स्टेप टू लिखते। अगर इस तरह होता कि वन या जीरो फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, पांच पांच प्लस हो रहा है बच्चों, तो फिर आप यहां पर स्टेप फाइव का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। ये हो गया इंक्रीमेंट का कॉन्सेप्ट। अगर क्वेश्चन आ जाता है रिवर्स में कि वो कहता है दस से लेके एक तक नंबर्स प्रिंट करवाओ, तो फिर स्टेप माइनस वन लिखा जाता। मेरी बात समझ रहे हैं बेटा? पॉजिटिव इंक्रीमेंट के लिए आप सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स का इस्तेमाल करते हैं, इस तरह स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप थ्री। जबकि अगर आप चाहते हैं कि लूप डिक्रीमेंट में चले या क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज में मूव कर जाए, तो आप फिर स्टेप के साथ माइनस वन, माइनस टू का वर्ड इस्तेमाल करेंगे। मैं लिख देता हूं बेटा, अगर आपका प्रोग्राम होता टेन नाइन एट सेवन से लेकर वन तक का, तो फिर बेटा स्टेप ऑफ माइनस वन का यूज किया जाता।
सो ये मैंने आपको प्रोग्राम बेटा इसका करवा दिया है, हम फॉर नेक्स्ट लूप को कंप्लीट कर चुके हुए हैं। फाइन बेटा, ये मैंने आपको एक कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने लिख दिया है। अब आपने यहां से एक बात नोट करनी है बेटा, बात यह है कि जब आप इसमें वेरिएबल को इनिशियलाइज कर रहे हैं, वेरिएबल इनिशियलाइजेशन क्या होता है? वेरिएबल को इनिशियलाइज करने का मतलब उसको कोई ना कोई खास वैल्यू असाइन करना। आप देखें, आपने n को 1 से 10 तक की वैल्यूज असाइन कर दी, लेकिन आप यहां पर बात लिखेंगे कि यहां पर वेरिएबल को inside the body of loop, आप देख रहे हैं फोर लिखने के एफ के साथ ही इस लूप की बॉडी शुरू हो गई और कहां तक चलेगी बेटा, यहां तक। सो, आपके FOR Loop के अंदर वेरिएबल को value inside the body of loop दी जाती है। ये हमारे कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आपको सारे कंप्लीट करवा दिए हैं। क्या क्या है जरा एक दफा देख लीजिए बेटा। पर्पस है वो लिखा हुआ है, counter loop second point, third syntax है बेटा, देन आप इंटरप्रिटेशन में सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन करेंगे और लास्ट में आप ये एग्जांपल देंगे। सो आपके 8 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है अगर सिर्फ FOR Loop आया तो। अब बात यह है कि साथ अगर WHILE Loop भी पूछ लिया जाए, सो पहला पॉइंट तो हमें क्लियर है कि इसमें कोई स्टार्टिंग वैल्यू नहीं पता होती, इसमें कोई एंडिंग वैल्यू नहीं पता होती, नंबर ऑफ रिपीटेशंस भी नहीं पता होती, सब कुछ हमें खुद ही सोचना पड़ता है। अच्छा बेटा, इसके बाद इसको कहा जाता है कंट्रोल्ड लूप, क्योंकि ये वेरी कंट्रोल्ड होता है। इसके अंदर कंडीशन हमने खुद समझ के लगानी होती है, इसलिए हम कहते हैं ये हमारे कंट्रोल में लूप है तो इसको कंट्रोल्ड लूप कहा जाएगा। थर्ड बेटा, सिंटैक्स यानी इसको इस्तेमाल करने का तरीका। वेरिएबल को वैल्यू असाइन करेंगे आप, आपकी बुक में ये वाली लाइन नहीं है इसलिए मैं इस पे जरा ज्यादा जोर नहीं देता, लेकिन एग्जाम्पल में हम इसके साथ मैच करेंगे। ये देखें, वेरिएबल को value n is equals to 1, और यहां से ही हमें पिछला पॉइंट याद आ गया कि सर वहां पर तो वेरिएबल को value inside the body of loop थी, लेकिन यहां तो अभी w स्टार्ट ही नहीं हुआ, यहां पर तो WHILE Loop अभी स्टार्ट ही नहीं हुआ, तो इसका मतलब है हम कहेंगे कि in while and loop the variable is initialized outside the body of loop. So ये पहला मेन पॉइंट मैंने आपको क्लियर कर दिया। FOR Loop में वेरिएबल को inside the body of loop initialize करवाया जाता है, जबकि WHILE Loop के अंदर बेटा वेरिएबल को outside the body of loop initialize करवाया जाता है। ओके बेटा, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव करते हैं। ले जी, हमने लिखा WHILE Loop का नाम है, ब्रैकेट में लगेगी कंडीशन। कंडीशन क्या होती है? Any expression that either evaluates to true और फॉल्स, ये वो चीज जिसका आंसर या तो ट्रू में आता है बेटा या फॉल्स के अंदर आता है। ओके, इसके बाद सेंटर में लूप स्टेटमेंट है और वेंड है। वहां पर वर्ड इस्तेमाल हो रहा था नेक्स्ट का, यहां पर बच्चों वर्ड इस्तेमाल हो रहा है वेंड का, काम सेम है। नेक्स्ट भी कंट्रोल को वापस ऊपर ट्रांसफर करता था, वेंड भी कंट्रोल को ऊपर यहां पर ट्रांसफर कर देगा। फाइन हो गया। सो ये चीज तो हमें क्लियर हो गई। लूप स्टेटमेंट की बात करते हैं। सो बेटा लूप स्टेटमेंट का यहां पर काम वो है जो वहां इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट का था।
अब ज़रा नहीं समझ आ रही तो ज़रा गौर करें। स्टेप वन का मतलब क्या है बेटा, ज़रा देखें। स्टेप वन का एक्चुअली मतलब होता है कि आप जो वेरिएबल इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर वो x है, यहां पर तो n था ना बेटा, तो आप उसमें एक प्लस कर देंगे, यही मतलब है। अगर स्टेप टू होता बच्चों तो आप उसमें कितना प्लस करना चाह रहे हैं, टू प्लस करना चाह रहे हैं। अगर माइनस स्टेप होता तो आप उसमें से दो निकाल रहे हैं। सो ऐसे लिख देंगे तो FOR Loop में चलेगा, और ऐसे लिख देंगे तो बेटा वो लूप स्टेटमेंट कहलाएगी और वो वाइल वेंट लूप में इस्तेमाल होगी। आप गौर करें बेटा, n is equal to n plus one, ये सेम ये वाला काम है, एक एक प्लस करता जाएगा। यहां पर वेंड है, ये सेम वो काम है जो नेक्स्ट कर रहा था, ऊपर वेरिएबल की तरफ कंट्रोल ट्रांसफर करवा रहा था, वेंट भी ऑटोमेटिकली कंट्रोल को यहां से उठाएगा और इस लाइन नंबर पर दोबारा ट्रांसफर कर देगा। तो कितनी बातें सीखी हैं आपने। पहली, वेरिएबल आउटसाइड द बॉडी है। सेकंड, यहां पर कंडीशन ऐसे लगती है, देखिए कहां से कहां तक चलाना है, वन से टेन तक। सो कंडीशन क्या लगी, n is less than और इक्वल्स टू टेन, यानी n तब तक चलता जाएगा, ये स्टेटमेंट तब तक चलती जाएगी जब तक n में मौजूद वैल्यू दस से छोटी है या दस है। जैसे ही टेन से इंक्रीज करके इलेवन होगी, लूप टर्मिनेट कर जाएगा और आपका प्रोग्राम बेटा किस तरफ मूव कर जाता है, एंड की तरफ। वहां प्रोग्राम कैसे एंड किया था, सेम था बेटा, जब तक वैल्यूज वन से टेन तक रही थी ये चलता रहा था, जैसे ही वैल्यू इलेवन होगी लूप आपका टर्मिनेट होके प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। मैंने आपको कंप्लीट डिफरेंस बेटा करवा दिया है फॉर नेक्स्ट लूप के दरमियान और वाइल वेंट लूप के दरमियान। इंटरप्रिटेशन देखें बेटा, वेरिएबल के बारे में बता दिया, कंडीशन के बारे में एक्सप्लेन कर दिया, लूप स्टेटमेंट क्या होती है ये आपको बता चुका बेटा, और वेंट का क्या मतलब है सो ये मैंने आपको बता दिया। ये एज इट इज बेटा आप कॉपी करेंगे, सो चाहे लॉन्ग क्वेश्चन आठ नंबर का आए या आठ सौ का आए, आपका एक नंबर भी इसमें से नहीं कट सकता बेटा। इस नेक्स्ट लेक्चर के अंदर एक लूप की एप्लीकेशन को डिस्कस करेंगे हम लोग, जिसको कहा जाता है नेस्टेड लूप। वो लूप की टाइप नहीं है। सो पहली बात तो ये, there are two types of loop, for loop and while loop. कभी भी नेस्टेड लूप को लूप की टाइप नहीं बेटा कंसीडर करना है। सो ये बेटा हमारा आज का लेक्चर था। अगले लेक्चर तक बेटा अपना ख्याल रखिएगा। AL-HAMD Dynamic World से बेटा अल्लाह हाफिज़।